नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel SB medicine में। आज हम बात करेंगे esiflo 250 transcaps के बारे में। इसके क्या क्या उपयोग हैं, फायदे हैं, सावधानियां हैं, इससे आपको क्या क्या दुष्प्रभाव हो सकते हैं। जानकारी के लिए इस video को पूरा जरूर देखें और अगर आपने अभी तक इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आपको हर video की नोटिफिकेशन मिलती रहे। esiflo 250 transcaps Lupin company का बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट है, जिसकी प्राइस होते हैं चार सौ छह रुपये पर पैक। इसका कंटेंट्स होता है सालमेट्रोल पचास एम सी जी और फ्लूटिकासोन होता है इसमें दो सौ पचास एम सी जी। इसका यूज़ आप डॉक्टर की सलाह से करें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। ये ट्रांसकैप्स आपको डॉक्टर के प्रिस्क्राइब पे सभी मेडिकल स्टोर पे मिल जाएगा। esiflo 250 transcaps में होने वाला सालमेट्रोल एक लंबे समय तक असर करने वाला ब्रोंकोडायलेटर है जो एयरवेज की मसल को चौड़ाकर उन्हें रिलैक्स करता है और फ्लूटिकासोन प्रोपाइनेट एक स्टेरॉइड है जो एयरवेज में सूजन पैदा करने वाले कुछ केमिकल मैसेंजर को रिलीज होने से रोकता है और आपको सांस लेने में आसानी पैदा करता है। इस ट्रांसकैप्स का यूज अस्थमा और सीओपीडी यानी क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसीज के उपचार में किया जाता है। जैसे कि अगर आपको सांस लेने में तकलीफ हो रही है, आपकी सांस फूल रही है, खांसी चल रही है आपको और आपको गड़गड़ाहट हो रही है, इनके अलावा भी अगर आपको चेस्ट कंजेशन यानी सीने में जकड़न की समस्या हो रही है, तब भी ऐसी सभी स्थितियों के ट्रीटमेंट में इस ट्रांसकैप्स का यूज आपको काफ़ी आराम दिलाएगा। यह ट्रांसकैप्स आपको एक्सरसाइज के दौरान सांस लेने में होने वाली कठिनाई को भी रोकता है और अगर आपको फेफड़ों से संबंधित कोई बीमारी है तो उसमें भी ये काफ़ी आराम दिलाता है। अगर आपको धूल, मिट्टी, सिगरेट या पालतू जानवरों से एलर्जी है, इस कारण आपको वीजिंग, खांसी और सांस लेने की समस्या है, तब भी ऐसे में ये आपको काफ़ी राहत दिलाता है। जान लेते हैं इसके सावधानियों के बारे में। तो अगर आपको कोई सीवियर डिसीज है, आप प्रेग्नेंट लेडी या ब्रेस्ट फीडिंग मदर हैं, तो ऐसे में आप इसका यूज़ ना करें या फिर आप डॉक्टर की सलाह के अनुसार इसका यूज़ करें। डोज की अगर अपन बात करें तो नॉर्मली इस कैप्सूल को एक एक सुबह शाम, एक एक कैप्सूल आपको सुबह शाम इनहेल करना रहता है या फिर आपको जिस तरह से डॉक्टर ने आपको बताया है वैसे आप इसका यूज़ करें। अब बात कर लेते हैं इसके होने वाले साइड इफेक्ट के बारे में। तो इसके जो कॉमन साइड इफेक्ट आपको नज़र आ सकते हैं वो हैं गले में खराश होना, आपकी आवाज़ का भारीपन होना, हार्ट रेट बढ़ जाना और आपको आपकी हड्डियों, मांसपेशियों और जोड़ों में दर्द की शिकायत हो सकती है। वैसे साइड इफेक्ट लंबे टाइम तक नहीं रहेंगे, कुछ समय बाद अपने आप ठीक हो जाते हैं। अगर लंबे टाइम तक रहते हैं या फिर इनके अलावा आपको और भी दूसरे कोई साइड इफेक्ट दिखते हैं, तब ऐसे में आप इसका यूज़ बंद कर दें और तुरंत अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें। तो Frnds, उम्मीद है आपको ये video जरूर पसंद आया होगा। अगर video अच्छा लगा है तो इसे Like करें, Comment करें, Share करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.